बावसाम बेटकर तो खुद ये कहते थे कि मुझे पूझने की नहीं पढ़ने की जूरज़त है मैं किताब हूँ मैं मंदिरों मूर्थियों मैं नहीं मैं किताब हूँ मैं अगर ये परमीशा नहीं दी जारी तो मैं बानता हूं कि BJP कत्री और कड्डी फरक है कि बीजेपी जो कहती है उसके विप्रीत अक्सर करती अक्सर करती वावसाम बेटकर की जनब भुभी हो उसको राष्टे समारक घोसित किया जाए कम से कम एक दीपक जरूर जलाएं अपने तैवार फेस्टिवल को फेस्टिवल की तरह मनाएं इससे असपस्ट होता है कि सरकार नहीं चाहते कि वावसाम बेटकर की विचारदारा गाउं गाउं तक चाहे आज का जो हमारा लाईव है वह चोदा अपरेल को लेके है कि चोदा अपरेल है प्रहम पूजनी अंडी डॉक्टर वावसाम बेटकर की जैंती है और वह पूरी दुनिया में बनाई जाती है । irgendwie कारियों की वज़े से भारत में नहीं दुनिया में। उनका सम्मान। है उनकी जेनती आ रही है। जैसे ही जेनती की खबर आई तो। जेनती पे जो खबर आई मुझे वो यह है कि। बड़े पैमाने पर उत्तर प्रदेश में सरकार प्रमिशन नहीं दे रही है, सोभा यात्राओं की या जैनती मनाने की, तो उस पर मेरा सभी सरकारों से यह कहना है, उनकी इंटेलिजन्स, उनकी लाईउ, उनके जो और तंत्र है वो उनको बताएंगे, मेरी सरकारों से अपील है, अस्पेशल उत्तर प्रदेश की सरकार से, कि भारते सविधान सभी धर्मों को धार्मिक सवतंत्रता देता हर वेक्ति को, कोई भी वेक्ति अपने धर्म के तैवार को, अपने महापुर्सों की जनम जैनती को, या अन्य किसी कार्यकरम को करने के लिए, अगर वो करना चा लिए, बीजेपी की सरकार उत्तर प्रदेश में हैं, बीजेपी के जो प्रैमिस्टर हैं, बीजेपी प्रैमिस्टर तो देश के हैं, लेकिन बीजेपी, अस्पेसली बीजेपी के बारे में, उनकी कतनी करनी यह है कि वो बड़े लंबे समय से मैं देख रहा हूं कि वो बावा साब की बात करते हैं लेकिन वहीं वह बावा साब के विचारों को उनके इस पावन दिन पर वो उनके विचारों का परचार प्रसाड ना हूँ मुझे ऐसा मैसूस होता है इसलिए वो जैनती के कारेकरम की परमिशन नहीं दे रही देखिए मैं वापस एक इस बात को दोराता हूँ कि सभी धर्मों को धार्मिक सब्तंतता भारते सविधान देता है सभी लोगों को कि वो अपने धर्म के आईजनों को कर सके सब की अपने अपने आश्ता है जैसे इसलाम को मानने वालों की इसलाम में आश्ता है हिंदू धर्म को मानने वालों की हिंदू धर्म में आश्ता है जैन धर्म को मानने वालों की जैन धर्म में आश्ता है सिक धर्म को मानने वालों की सिक धर्म में आश्ता है वैसे ही हम जो वंचे सोसी तबके के वर के लोग हैं उनकी भी अपने महापुर्सों में आस्ता है मैं कुछ दिन पहली बात करूँ अभी हनुमान जैनती मनाई गई सब जगा पे सब लोगों ने आजन किया हमें किसी को प्रेशानी नहीं हुई जिन लोगों की उनमें आस्ता है उनको पूरी आजायत है कि वो अपने धार्वी कायज़न को करें लेकिन फिर जब जो बावसा अंबेटकर को माननेवाई लोग हैं उनमें आस्ता रखते हैं उनमें विश्वास रखते हैं कि उनको भी परमेशन मिलनी चाहिए जबकि करना तो सभी सरकारों को चाहिए कि जहां जांजा उनके यहां डॉक्टर अममेटकर भावन के नाम से या पार्क के नाम से बावसामेटकर की स्टैचू लगी वह उनको उनकी जैसे उनका ये पावन परवा है, उनकी जैनतिस हमारों का समया रहा है, तो उनको जैसे वो अन्ने महापुर्सों के लिए कराते हैं, उनको चाहिए कि वो स्वेता कराएं, उसके साथ साथ उनको जो उनकी स्टेचूज लगी वे हैं, उसको उसकी सफाई कराएं, उसको उसको पर पेंट कराएं उसको सजाएं अगर वह वास्तिकता में जो भी शर्कार जाएं वह वास्थिकता वावसंवेड़ करती हैं और उन्विशा है उनको मनाने कि उनके जैन०्री को मनाने मुन्हार कर hakNam सबी सरकारे जहां भी है उनको चाहिए कि फिर दुबारा कह रहा हूं कि वह बावसां बेट करकि जहां-जहां स्टैचू या उनका पार्क उस तरह से जो जहां आईजन होते हैं उन जगह उपे उनको जो है उनकी साफ सफाई कराएं उन मूर्तियों को पेंट कराएं जिससे कि यह जैनतिस हमारों मनाने में उनके अनौईयों को कोई मुश्किल का सामना ना करना पड़े क्योंकि मेरे पास ये खबर है कि हजारों जगह पे पर्मिशन नहीं दी जा रही है और अगर ये पर्मिशन नहीं दी जा रही तो मैं मानता हूं कि बीजेपी कतनी और करनी फर्क है मैं समय समय पे अपने साथेों को समझाता भी रहता हूं कि BJP जो कहती है उसके विप्रित अक्सर करती अक्सर करती चाहे वो उनके बड़े से बड़े नेता प्राइमिश्टर हों या उनके स्टेट के मुखे मंद्रियों या और उनके बड़े नेता हूँ वो हमेशा जो कहते हैं उनकी विचारधरा उसके अगेंस्ट है लगभग बड़े पामामलों में ऐसा देखा गया अगर वास्तिक्ता में बीजेपी बावसाम बेड़कर को मानने वाली पार्टी है उनके अनुयाईयों के कोई तो परदशन करने का समय उनको उनको पर्मिशन देनी चाहिए अगर वो पर्मिशन नहीं देती तो मैं समत्ता हूँ कि बीजेपी मुमे राम बगल में छूरी वाला काम है उनकी कतनी करनी में फर्क है और वो सिरब बाबा साब का नाम इन वर्गों की वोट लेने के लिए करती है दिखावा करने के लिए करती है मैं और समाज इस बात को मानता है कि बाई बीजेपी और जो अन्य सरकारे अगर वो इस तरह की चीज़े नहीं करती जो उनके यहां इस तरह के भवन या इस तरह की जो पार्क या इस तरह की जो इस टैच्यों गर लगए और वो ऐसा नहीं करती इसका मतलब वो सिरब दिखा बावा करती है और दिखाने के लिए वर्गों के वोट को लूटने के लिए उनका नाम लेती है उनके महापुरसों का तो सभी जगा परमिशन देनीचे अब मैं अपने साथियों से भी कहना चाहता हूँ भीमार्मी आजास समाज पार्टी के जहां गाओं के साथ ही परमिशन लेना चाहते हो नहीं मिल रही हो तो मैं आपसे अपील करूँआ कि आप भीमार्मी के बैनर पर उनको परमिशन दिलाएं आप एक बड़ी संगठन है आपकी पूरे देश में जो है यूनिट से आपकी गाओं में सभाएं हैं आपकी गाओं का संगठन है या फिर आजास समाज पार्टी के बैनर परमिशन दिलाएं जिससे कि आसानी से उनके अनुयाई अपने गाओं में अपने कस्बों में अपने नगरों में अपने शहरों में अपने छेत्रों में बावसाम बिट करकी जो जैनतिस हमारों है उसको मना सके ऐसा मेरा सभी अपने कार्यकरता नेताओं से अपील है कि जहां जिनको प्रिमिशन की वो आ रही हो वो आगे बढ़के प्रिमिशन की जिम्मेदारी लें और परसासन से बात करके पर्टिय संगठन के बैनर पे उनको क्योंकि आपको गाओं गाओं में संगठन उनको इजाद दिलाएं क्योंकि उसमें आपको कोई नहीं रोख सकता है अगर आप पर्टी के इस तरफ प्रोग्राम करें हम भी 14 अपरेल को बावसाम बेटकर की जो जनम भूमी है जहां वो पैदा हुए मों इंदोर जाएंगे मद देप्रदिस के साथियों से कहना चाहता हूं कि हम यह चाहते हैं कि व्यावसाम बेटकर की जनम भूमी हो उसको राष्ट्य समार घोसित किया जाएं वह वैसे तो विसुद्रोवर है लेकिन भर्दे जहां उनकी भर्द जनता पर्टी के वहां सरकार है तो हमारी यह मांग है कि उसको राष्ट्य द्रोवर जो है घोसित किया जाए उसके लिए हमने महां सभा भी रखी है हमारे सभी कारेकरता बड़े पैमाने में मजबूती से महां पहुंचेंगे बारा फरवरी की तरह और वहां एक विशाल लेली के रूप में हमारे साथ ही सरकार पे यह अपनी मा साथ को कि आपकी भावनाओं का उकड़ते साथ जो है उस जगह को राष्टेस्वार घोसित कर दें यहां मांगने से कुछ नी मिलता उसके लिए आवाज उठानी पड़ती इसलिए मैं आप से अपील करूंगा कि आप 14 अप्रेल को महूं जरूर पहुंचें मद्दे प्रद महापरूस कहते हैं कि मुझे पूझने की नी पढ़ने की जूरत जो कहते हैं मैं मूर्तियों में नी किताबों में यह तो उनके सम्मान के तोर पर मैं इसलिए बताया कि जहां-जहां पहले से स्टेच्चू लगी वहां इस तरह की परकरिया सरकार को अपनानी चाहिए और सम ने बहुजन समाज से भी अपील करूँगा कि वो महापुर्सों को पढ़ने का काम करें ना कि उनको पूझने का जब आप इस बार जयन जयनतिस हमारों बनाएंगे तो उनके विचारों का परचात पुसाद करेंगे आप सोभय आत्राब निकाल रहें तो उनके द्वारा कही बातों को उनके द्वारा कही बातों का बैनर बनाके पोस्टर बनाके जाकी के तोर पे करके यह सविधान में जो हमारे अधिकार हैं हमारे जो करतवे हैं जिन जिन आर्टिकल्स में हमें अधिकार मिलें उनको यह जो आज की सरकार भूल बैटी है जो धर्म निर्पेक सरकार जिसको होना चाहिए वो जो भूल बैठी है तो वो जो जिन आर्टिकल्स में जो है धर्म निर्पेश्टा की बात हुई है सविधान का जो प्रिंबल है उसमें जो धर्म निर्पेश्टा की बात ही उनको भी हमें इन सरकारों को दिखाना चाहिए कि वो देखें कि वो जिस तर करने की बजाए विचार गोस्टिया करें और मेरी आप से एक बहुत इंपोटेंट अपील है कि अपने घर में अपनी बहनों को हो क्योंकि गाड़ी के जो दोनों पईये होते हैं एक आगे चलेगा एक पीछे तो काम नहीं चलेगा अपनी हमारी जो बहने हैं माएं हैं जो कौन जन में उन्होंने क्या किया उन्होंने किस तरक संगस के यह बात समाज में और सबसे पहले अपने परिवार में ज़रूर बताएं हम समाज को सुधारने की बात करते हैं सबसे पहले हमारा प्रयास है कि हम अपने परिवार में इस सुधार को लाएं अपनी बेहनों को अ नया जन करते हैं बाबा साब की तस्वीर रख देते हैं बाबा साहब को पढ़ने से हमारा काम आगे बढ़ेगा बाबा साब की बात पर विचार करने से उपर चलने से हमारा काम आगे बढ़ेगा उनको पूझने से आगे नहीं बढ़ेगा फिर मेरा ये आप से बहुत एक और important वो है देखिए दूसरे लोगों के पास बड़े-बड़े साधने परचार के टीवी में भी आते हैं अकबार में भी आते हैं बैनर पोस्टर पे भी आते हैं कई जगा और आते हैं आपके महापुरसों की जानकरी कैसे जाए उसके लिए ल माज इतना खर्चा स्वाइमान सम्मान के लिए और उन महापुरसों के लिए जिनकी वज़े से आज हम अपने पैरों पर खड़े उपा उनके लिए उठा सकता है एक दीपक जरूर जलाएं कम से कम एक दीपक जरूर जलाएं अपने तैवार फेस्टिवल को फेस्टिवल की सेलिबरेट करना जाए जिससे कि आपके बच्चों में आने वाली पीडियों में जागुकता फैले और वो जानने का प्रयास करें कि आज हमारे घर पी इस तरह का आयजन हो रहा है अच्छा खाना बनाया अच्छे कपड़े हम लोग ने पहने हैं और हम लोग विचार गोस्ट हम लोग सेलिबरेट करें और फिर मैं कहर राँ किसी भी अपरुस की जैनती आए जैसे मैं आपर ये राश्विद्य को विजान के चर्चा करें सबसे इंपोर्टेंट पॉइंट जहां पर्मीशन नहीं हो रही है है कि हाए हुलर्ट करने से नहीं नाचने कूदने से नहीं तमासा बनान से अपने महापुर्सों की बात को बैठके समझदारिस से जानने से जो है हमारा काम आगे बढ़ेगा इसलिए मैंने आपसे अपील की कि आप ये करें और चोधा अप्रेल को हम लोग बावसाम बेटकर की जनम भूमी को राष्टे समारा घोसित किया जाए उसकी मांग को लेके हम लोग उनको नमन करने और फिर सभाक के जरिए सरकार तक की मांग पहुचाने के लिए प्रदेश की और केंडर की हम लोग जो है पहुचेंगे अद्द्र प्रदेश के सातियों से मैं अप्इल करूँगा कि भी वहां पहुचे है और यहां उत्तर क्रस्बूक पर भीमारमी के पेज तो इसलिए मगर उनके राष्टे पर चलने के लिए आने वाली पीडियों को त्यार करने के लिए इसलिए मैंने आप से पिल की एक दीपक जरूर जलाएं ग्यार अप्रेल को भी जलाएं तेरा अप्रेल को भी जलाएं चोदा अप्रेल को भी जलाएं और अपने घर में बैठके जरूर करें बहनों से माओं से बच्चियों से बच्चों से जरूर चर्चा करें उनको पता होना चाहिए कि कोंस्ट्यूशन पर चर्चा करें देश के स सविधान पर सविधाने में क्या अधिकार दी हैं सविधान के अधिकार से पहले जो है हमें कितने अधिकार देन पर जरूर चर्चा करें क्योंकि मैंने पहले बताना कि इतियास आपको बल देता है इतियास आपको सीख देता है इतियास आपको जानकारी देता और वावसाम ब पीडिया और वर्तमान के जो लोग संगर्श कर रहा हैं वो अपने महापुर्सों के आदर सिध्धान्त और उद्देश्टों को समझते वे संगठित हो के काम करेंगे और जो साथी काम कर रहे हैं बीमार में आजा समाज अन्याय हुआ राइस्थान में उस पर हमारे साथ ही सत्यवान जी और उनकी टीम ने जाके वहां की जो टीम में बहुत अच्छा कारिये किया मैं भी उनके परिवार से मिलने जाओंगा मैं चाहता हूँ ऐसा न्याय किसी बहन के साथ ना हूँ लेकि इतने बड़े अन्याय पर मीडिया खामोस हो जाता है सरकार चुप हो जाती है कोई जो लोग हमें रोज हिंदु का पार्ट बढ़ा है वो कोई हिंदु आती संगटर एक आके नहीं बोलता है कि बच्ची के साथ अन्याय है हम इसको न्याय जिलान चाहते हैं आपको फिर उर्तिन एसास होता है कि आपक लोग आपको बता सकता है कार्तिक भी लोंप्रकार रहेगर भाई जीत इंद्रमेकवाल बढ़ी जो है इंद्रमेकवाल के परिवार उसाथ जो नया है वो उस पर क्या कार वहीं है आप पहतर जानते मुझे किसी को बुरा नहीं कहना है सब अच्छे हैं सब अच्छा काम कर नहीं उन्ति और नने मिम फंच्ट करें के अगर आप गलती करेंगे आप गलत लोगों साहत देगे तो होगा यह कि जो हमारी गलती युस गलती की वैसे जो Já जो नीन ही आप गलत कर दोगे जो पांस साल चलिए मते दहुए लिए विएर 59 झाल झाल